मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमको कमेंट बॉक्स में जरूर।
आज से सक्रिय होगा पश्चिमी विक्षोभ, पहाड़ों पर बर्फबारी, इन राज्यों में बारिश की चेतावनी। मौसम में एक बार फिर बदलाव देखने को मिल रहा है। दक्षिण के कई राज्यों में आज भारी बारिश के आसार हैं। पश्चिमी विक्षोभ के कारण पहाड़ों पर बर्फबारी हो रही है, जिसका असर मैदानी इलाकों में भी दिखाई देगा। इन दिनों मौसम में खास बदलाव देखने को मिल रहा है। पहाड़ों पर बर्फबारी शुरू हो गई है। दक्षिण भारत के राज्यों में जमकर बारिश हो रही है। उत्तर भारत की बात करें तो मौसम पूरी तरह से शुष्क होने के अधिकतम तापमान में कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन न्यूनतम तापमान में गिरावट आने लगी है। मौसम विभाग की ताज़ा पूर्वानुमान के मुताबिक अगले कुछ दिनों में मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ सकती है। आईएमडी के मुताबिक दिल्ली और इसके आसपास के इलाकों में सुबह के समय प्रदूषण और कोहरा देखा जा रहा है। आइए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल। skymet_weather के मुताबिक तमिलनाडु, केरल तथा दक्षिणी आंध्र प्रदेश में मूसलाधार बारिश जारी है। बंगाल की खाड़ी पर बना गहरा निम्न दबाव का क्षेत्र निम्न दबाव के रूप में केरल को पार कर दक्षिण पूर्वी अरब सागर में पहुंचेगा। पहाड़ों पर अगला पश्चिमी विक्षोभ तेज बारिश देगा, उसका प्रभाव मैदानों पर हल्की बारिश के रूप में दिखाई दे सकता है। पश्चिमी विक्षोभ से तापमान में होगी गिरावट। मानसूनी सीजन के बाद उत्तर भारत में बारिश सिर्फ पश्चिमी विक्षोभ की वजह से होती है। उत्तर भारत में अक्टूबर और नवंबर में पश्चिमी विक्षोभ कम सक्रियता रहता है, इसलिए इसे लीन पीरियड कहा जाता है। दिसंबर में इसकी सक्रियता बढ़ती है, जिससे बारिश होती है। इसके साथ ही तापमान में गिरावट दर्ज होगी। पश्चिमी विक्षोभ होगा सक्रिय, इन राज्यों में बारिश के आसार। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ फिर सक्रिय हो रहा है। इस कारण जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल, पंजाब, चंडीगढ़, हरियाणा, उत्तर प्रदेश व राजस्थान के कई इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी दिशा से चलने वाली हवाएं चार से दस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेंगी, जिससे तापमान में गिरावट होगी। दो दिन हिमपात व वर्षा का येलो अलर्ट जारी। हिमाचल में मौसम विभाग ने सोमवार व मंगलवार को सात जिलों में हिमपात और वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया है। आंधी चलने और बिजली गिरने की आशंका है। रविवार दोपहर बाद चोटियों पर हिमपात शुरू हो गया है। उत्तराखंड में पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता से वर्षा बर्फबारी के आसार बन रहे हैं। पहाड़ों में बादल छाने से ठिठुरन बढ़ गई है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।